प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, asrotak, know your fate.
नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का asrotak में। मैं हूं Rakhie Mishra और आज हम बात करेंगे बुध के राशि परिवर्तन के बारे में। बुध एक बार फिर राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। सात जून को शाम को सात बज के ग्यारह मिनट पर बुध मेष राशि से निकल करके वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। बुध सबसे छोटा प्लैनेट है और सूर्य के सबसे नज़दीक भी है। इन्हें चंद्रमा का पुत्र कहा जाता है और बुध कन्या राशि में उच्च के होते हैं और मीन राशि में ये नीच के होते हैं। अगर हम कारक तत्वों की बात की जाए तो बुध को वाणी के लिए देखा जाता है, इसको कम्युनिकेशन के लिए देखा जाता है, बिजनेस के लिए भी बुध ग्रह को ही देखा जाता है। इसके साथ ही आपकी आर्थिक स्थिति, धन, वैभव, सुख समृद्धि आपके जीवन में कैसी होगी, इसके लिए भी हम बुध को ज़रूर देखते हैं। वहीं वाणी के लिए, बुद्धि के लिए भी बुध को ही देखा जाता है। अगर सेहत की बात करें तो बुध को आपकी त्वचा के रोगों के लिए भी देखा जाता है और इसके साथ ही नर्वस सिस्टम के प्रॉब्लम्स के लिए भी बुध ग्रह को ज़रूर देखा जाता है। वहीं जो लोग लेखक के कार्य से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी बुध का मजबूत होना बहुत ही ज़रूरी होता है और वहीं तर्क वितर्क की शक्ति भी हमें बुध ग्रह से ही मिलती है। अब हम बात करेंगे कि ये जो राशि परिवर्तन है, बुध का वृषभ राशि में परिवर्तन राशियों के लिए किस तरह का प्रभाव लेकर के आएगा। मेष राशि के लिए बुध का ये गोचर आपके द्वितीय भाव में है और इस समय सूर्य भी वृषभ राशि में ही मौजूद हैं, तो ये दोनों मिलकर के बनाते हैं बुध आदित्य योग। लेकिन मेष राशि के जातकों को इस योग का फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। आपके करियर में थोड़ी सी परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। आपको रिलेशनशिप में भी अप एंड डाउन्स फेस करने पड़ सकते हैं। आपको ऐसे शब्दों से बचना है, ऐसे तीखे शब्दों से बचना है जिससे आपके रिश्ते खराब ना हो जाएं। अगर हम एक उपाय की बात करें तो आपको अपने बहन, बेटी या बुआ से रिश्ते अच्छे रखने हैं और इसके साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ भी आपको ज़रूर करना चाहिए। वृषभ राशि के लिए आपका ये जो गोचर है आपके लगन में है और शुक्र आपकी जो है मित्र राशि है, तो आपके लिए ये गोचर अच्छा रहेगा। आप अपनी बातों को अच्छे से कम्युनिकेट कर पाएंगे। लाइफ में कुछ नए बदलाव भी ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे आपको। इससे इसके साथ ही आपको इनकम के बेहतर स्रोत भी मिलेंगे। इस समय आपको और बेहतर अवसर भी मिल सकते हैं। तो इस समय आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ ज़रूर करें। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि के लिए। तो मिथुन राशि के लिए ये जो गोचर है आपके बारहवें भाव में है और सूर्य बुध का बुध आदित्य योग भी आपके बारहवें भाव में ही मिल बन रहा है, लेकिन इसका लाभ भी आपको होते हुए दिखाई नहीं दे रहा है। इस समय आपके खर्च बढ़ सकते हैं, सेहत में परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। इस समय आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप भगवान शिव की आराधना ज़रूर करें। बात करेंगे कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि के लिए जो बुध हैं वो तीसरे और बारहवें भाव के स्वामी हैं और ये जो गोचर हो रहा है आपके एकादश भाव में हो रहा है, यानी कि आपके लाभ के भाव में हो रहा है, इच्छा पूर्ति के भाव में हो रहा है। इस समय आपके इनकम और एक्सपेंसेस को आपके लिए थोड़ा सा मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल दिखाई दे रहा है। बैलेंस करने की कोशिश करेंगे पर थोड़ी मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इस समय आपको चाहिए कि आप किसी भी तरह की लंबी यात्रा से आपको बचना है, नहीं तो किसी तरह के आर्थिक नुकसान या फिर सामान खोने की संभावनाएं भी बनती हैं। आपके लिए ज़रूरी है कि आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जप ज़रूर करें और भगवान शिव पर जल भी अर्पित ज़रूर करें। अब हम बात करेंगे सिंह राशि के बारे में कि जो सिंह राशि के जातक हैं उनके लिए ये जो गोचर है वो कैसा रहने वाला है। सिंह राशि के लिए बुध आपके एकादश भाव और द्वितीय भाव के मालिक हैं और इस समय उनका ये जो गोचर है आपके टेंथ हाउस में हो रहा है और सूर्य बुध आदित्य योग का फ़ायदा भी आपको मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। ये गोचर आपके लिए बहुत शुभ फल लेकर के नहीं आ रहा है। इस समय आप कोई भी बड़ा फैसला लेने से आपको बचना है। अपनी जॉब में भी आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। अपने काम को बैलेंस करें, अपने सीनियर के साथ अपने रिलेशनशिप को भी बैलेंस करने की बहुत ज़रूरत है। और इसके साथ ही अगर एक उपाय की बात की जाए तो आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए। अब हम बात करेंगे कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि के लिए ये आपके फर्स्ट हाउस यानी लगन के और दसवें भाव के मालिक हैं और इस समय ये जो गोचर हो रहा है आपके नाइन्थ हाउस में हो रहा है। इसमें आपका भाग्य का साथ तो आपको ज़रूर मिलेगा, लेकिन इसके साथ ही आपको नौकरी में बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ मिलने की संभावनाएं भी बताइए कि आप बुध के मंत्र ओम बुधाय नमः इस मंत्र का जप ज़रूर।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, asrotak, know your fate.
तुला राशि की अगर बात की जाए तो बुध को आपके बारहवें भाव और नवम भाव का स्वामित्व प्राप्त है और इस समय ये जो गोचर हो रहा है आपके अष्टम भाव में हो रहा है। तो इस समय में आपको अपनी चीज़ों को मैनेज करना बहुत ही ज़रूरी है। आप लाइफ में बहुत कोशिशें करेंगे कि चीज़ें सब जैसे आप चाहते हैं वैसे ऑर्गेनाइज़ कर लें, लेकिन आपको कई तरह की मुश्किलों का सामना करने करना पड़ सकता है। आपकी मेहनत बहुत होगी, एफर्ट्स बहुत ज़्यादा होंगे, लेकिन उसका एप्रिसिएशन मिलने की संभावनाएं भी कम है। फाइनेंशियल और हेल्थ की प्रॉब्लम्स की भी आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। तो इस समय आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप माँ दुर्गा का ध्यान ज़रूर करें। आप चाहें तो माँ दुर्गा के बत्तीस नामों का ध्यान भी कर सकते हैं। बात करेंगे स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि के लिए जो बुध देव को स्वामित्व प्राप्त है वो आपकी अष्टम राशि और एकादश भाव का स्वामित्व प्राप्त है और इस समय ये जो गोचर हो रहा है वो आपके सप्तम भाव में हो रहा है, यानी कि आपके पार्टनरशिप के हाउस में हो रहा है, रिलेशनशिप के हाउस में हो रहा है आपको। तो इस समय आपको ज़रूरत है कि आप अपने पर्सनल एंड प्रोफेशनल रिलेशनशिप को संभालें, उन पर ध्यान दें। इसके साथ ही आपको ज़रूरत है कि आप किसी भी तरह की ऐसी बातों का या फिर भाषा का प्रयोग ना करें जिससे आपके पर्सनल और प्रोफेशनल रिलेशनशिप ख़राब हो सके। कड़ी मेहनत करेंगे, आपके रिलेशनशिप आप बेहतर करने की कोशिश करेंगे, मेहनत ज़्यादा होगी लेकिन रिज़ल्ट कम मिलेंगे। तो आपको ज़रूरी है कि आप हनुमान जी के मंत्रों का जप ज़रूर करें। आप ओम हम हनुमते नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं या फिर आप हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं। बात करेंगे धनु राशि के बारे में। धनु राशि के लिए जो स्वामित्व प्राप्त है बुध को, वह आपके सप्तम भाव और दशम भाव का स्वामित्व प्राप्त है और इसके साथ ही जो गोचर हो रहा है वो आपके छठे भाव में यानी रोग ऋण शत्रु के भाव में हो रहा है। इस समय आपको रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं, हेल्थ इश्यूज़ भी आप फेस कर सकते हैं। इस समय में आपको कुछ छोटी मोटी परेशानियां, नर्वस में आपको आपके नर्व्स में आपको प्रॉब्लम फेस हो सकती है, पेन रह सकता है आपके शरीर में। तो इस समय आपको चाहिए कि आप देवगुरु बृहस्पति के मंत्रों का जप ज़रूर करें। आपको ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः इस मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए। राशि की अगर बात की जाए तो मकर राशि के लिए जो स्वामित्व प्राप्त है बुध को, वो आपके छठे भाव यानी कि रोग ऋण शत्रु के भाव और भाग्य भाव का स्वामित्व प्राप्त है और इस समय ये जो गोचर है ये आपके पंचम भाव में हो रहा है। तो बच्चों के साथ आप कहीं घूमने भी जा सकते हैं। आध्यात्मिक होंगे, आपको आध्यात्मिक चीज़ों में आपको आध्यात्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं। पूजा पाठ में आपका मन लगेगा। इस समय आप अपने कामों को और आगे बढ़ाने के लिए कोशिशें भी करेंगे। इस समय आपको ज़रूरत है कि आप शनिदेव के मंत्रों का जप ज़रूर करें। आप ओम शं शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के लिए ये जो स्वामित्व प्राप्त है बुध देव को, वो आपके पंचम भाव और अष्टम भाव का स्वामित्व प्राप्त है और इस समय ये जो गोचर हो रहा है ये आपके चतुर्थ भाव में हो रहा है, यानी कि सुख के भाव में हो रहा है, माता के भाव में हो रहा है। तो इस समय में आपको चाहिए कि आप अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा मैनेज करें। आप जितना कोशिश करेंगे कि आपको लाइफ में सुख मिले, आपको समृद्धि मिले, आपको पीस मिले, शांति मिले, लेकिन कुछ ना कुछ अड़चने इसके बीच में ज़रूर आ सकती हैं। इस समय ज़मीन में निवेश करने से आपको बचना चाहिए। अगर हम उपाय की बात करें तो इस समय आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप शनि चालीसा का पाठ करें और शनिदेव के मंत्रों का जप भी किया जा सकता है। इसके साथ ही अब बात करेंगे हमारी आखिरी राशि के बारे में, मीन राशि के बारे में, कि मीन राशि के लिए ये जो गोचर है वृषभ राशि में ये कैसा फल देने वाला है। तो मीन राशि में बुध को आपके चतुर्थ और सप्तम भाव का स्वामित्व प्राप्त है और इस समय ये जो गोचर हो रहा है आपके तृतीय भाव में हो रहा है। आपके जीवन में कई बड़े बदलाव आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। आपकी स्थिति, आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी और आपके लेकिन साथ के साथ जहाँ आर्थिक स्थिति बेहतर होगी वहीं आपके खर्च भी बढ़ सकते हैं। तो इस समय आपको चाहिए कि आप भगवान बृहस्पति के मंत्रों का जप ज़रूर करें और आप चाहें तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप भी ज़रूर कर सकते हैं। अब इसके साथ ही ये भी जानेंगे कि अगर बुध आपको नकारात्मक प्रभाव दे रहे हैं तो ये आपको कैसे पता चलेगा कि बुध देव आपको नकारात्मक प्रभाव दे रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपको आपके जीवन में, आपके जॉब में, आपके काम में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके साथ ही आपको बोलने में, बात करने में, अपनी बातों को कम्युनिकेट करने में भी आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। वहीं आपके सूंघने की शक्ति में भी आपको कमी महसूस हो कि आपको चीज़ों की स्मेल आना धीरे धीरे कम भी हो सकता है। इसके साथ ही आपके दोस्तों के साथ संबंध भी ख़राब हो सकते हैं, वहीं बहन बेटी के साथ भी आपके रिश्ते ख़राब हो सकते हैं। तो अगर आपके बुध, आपको ये देखना है कि बुध आपको कहीं ये सारी चीज़ें तो आपके साथ नहीं हो रही हैं, तो इसका मतलब बुध आपको ख़राब प्रभाव दे रहे हैं। इसके साथ ही अगर हम उपाय इन जनरल बात करें कि बुध के अगर प्रभाव दे रहे हैं तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं। आपको कांसे का दान करना चाहिए, आप हरे रंग के कपड़े का दान कर सकते हैं, साबुत मूंग का दान भी किया जा सकता है। इसके अलावा आप घी का दान कर सकते हैं, हरी सब्जियों का दान किया जा सकता है। बहुत ही सुंदर उपाय है कि आप बुधवार के दिन गणेश जी को दूर्वा भी अर्पित करें तो भी आपके बुध के अशुभ प्रभावों में कमी आती है। इसके साथ ही गाय को हरा चारा भी खिलाया जा सकता है। अगर आपका सामर्थ्य हो तो आप पन्ना पन्ना भी दान में दिया दे जा सकता है। इसके अलावा आपको माँ दुर्गा के मंत्रों का जप भी बुध को के कुप्रभावों को शांत करने के लिए, अशुभ प्रभावों को शांत करने के लिए आप कर सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ हम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते हैं कि छोटा मोटा झूठ तो हम बोल ही देते हैं, लेकिन अगर आप अपने बुध को मजबूत करना चाहते हैं तो झूठ बोलने से आपको परहेज करना होगा। तो ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए astrotak. Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए asrotak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।